शेर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्वी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले शनिवार को सोमवारी कॉर्टर राजेशाहु गार्डन और परिसर के नागरिकों की ओर से गवरों खड़तकर को श्रद्धान जली देनी के लिए केंडल मार्च निकाला गया यह मामला सकरदरा पुलीस टेशन अंतरगत का है जिसमें जाज के बाद पुलीस ने आरोपियों को धरदबोचा आज गवरों की हत्या के पाचवे दिन श्रद्धान जली देने के लिए नागरिकों ने केंडल मार्च निकाला क्रिमिनल लोग जो यहां घूमते रहते हैं उन लोगों के साथ इतनी कड़क करवाई होना चाहिए कि मेरा बच्चा तो मैंने खो दिया अब वो तो वापस आएगा नहीं पर भविश्य में कभी किसी दूसरे का बच्चा जाना नहीं चाहिए सोमरी कॉर्टर में और उन लोग की फुटेज भी मिल चुकी है उसके बाद मैं कानून से इतनी ही इच्छा रखती हूं कि अब किसी तरह की टाल मटोल न करते हुए उनके पर कड़क से करवेगा आज मुझे मेरा बच्चा नहीं दिख रहा ना उन लोगों को बहार का सूरज नहीं दिखना चा कोई किन्तु परण्तू ना हो क्योंकि सब क्लियर है ना ही उनको अब जमानत भी नहीं देनी चाहिए अगर जमानत देते हैं और फिर अगर कुछ होता है तो उसका जवाब दर तो कानूनी रहेगा क्योंकि अभी सब कुछ हो चुका है और वो तड़ीपर थे ना तड़ीप तो पुरे क्रिमनल थे। उनके लिए मड़र करना खेल था। उनको एसा है। वमारी काउटर अपनी देहषद बनानी थी। उन्होंने तो अपनी देहषद बना लिए मैंने मेरा बच्चे वली दिया। पर उनकी देहशद भी पूरी नहीं होना चाहिए। अगर इस पर कुछ होता नहीं है, तो फिर ये तो एक नहीं है, ऐसे कई होएंगे, हर दो-चार मेने में एक ना एक जाने वाला है, सबके घर में बच्चे हैं, इसलिए मेरी इतनी अपिक्षा है, कि अभी उन लोगों को छोड़ना नहीं, है ना, बाकी तो कुछ कर नहीं सकते है, क्योंकि अभी मेरा तो गया, पर मैं यहीं चाहूंगे कि अभी दुबारा ऐसा कुछ हो ना यहां पर, इसलिए उनको कड़क से कड़क सिक्षा दो, और जमानत तो बिल्कुल मिलने ही नहीं पाई चाहिए, और यह नहीं है कि अभी वो कोट में केस जाएगा, छे साल, आ